Hello Friends, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम करेंगे 20 Daily use English sentences. Uh, मैंने वो सेंटेंसेस लेने की कोशिश की है जो हम ज़्यादातर डेली अपनी बोलचाल में यूज़ करते हैं, तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो चलो शुरू करते हैं। पहला सेंटेंस है हमारा, हमारी परीक्षा आने वाली है। Our examination is drawing near. Our examination is drawing near. मेरी नसीहत का तुम पे कोई असर नहीं पड़ता। My advice fall flat on you. My advice fall flat on you. मैं उसे मूवी के लिए मना सकी। I could bring him sound for movie. I could bring him sound for movie. सर्दियों का मौसम आ गया है। The winter season has set in. The winter season has set in. Priya बालिग हो गई है। Priya has come of age. Priya has come of age. मैंने पढ़ाना छोड़ दिया है। I have given up teaching. I have given up teaching. अपने काम में लग जाओ। Set about your work. Set about your work. उसके परिवार को जल्दी बुलाओ। Call his family at once. Call his family at once. मैं आपके साथ नहीं चल सकता। I can not keep up with you. I can not keep up with you. माचिस की तिल्ली जलाओ। Strike a match stick. Strike a match stick. Goga का मेला हर साल पंचगांव में लगता है। The Goga fair is held every year at Panchgaon. The Goga fair is held every year at Pachgaon. अच्छा है कि तुम आ गए, मैं जाने ही वाला था। It's good you came, I was about to go. It's good you came, I was about to go. क्या पापा अंदर है? Is papa in? Is papa in? कभी हमारे घर भी आइए। Please drop in sometimes at our home. Please drop in sometimes at our home. जब मैंने पहली बार हलवा बनाने की कोशिश की तो मैंने सब कुछ गड़बड़ कर दिया। When I try to cook halwa for the first time then I hodge podge everything. यहाँ पे जो होज पोज है इसका मतलब होता है गड़बड़ करना, अस्त व्यस्त करना। Okay, when I try to cook halwa for the first time then I hodge podge everything. जाने भी दो, वह बच्चा है। Let it be, he is just a kid. Let it be, he is just a kid.
राहुल के लिए उसकी आलोचना तथ्यों पर आधारित नहीं है। His criticism for Rahul is not based on facts. His criticism for Rahul is not based on facts. यानी कि कोई किसी की बुराई कर रहा है तो आप कहते हो कि इसके में कोई लॉजिक नहीं है, फैक्ट नहीं है, यानी कि वो, अ, इंसान जिसकी बुराई कर रहा है वो ऐसी बात है ही नहीं। अगला सेंटेंस है हमारा, मैं बहुत ज़्यादा थका हुआ हूँ। I am dead और I am extremely tired. यानी कि जब आप बहुत ज़्यादा थके हुए होते हो, आप में काम करने की कैपेसिटी नहीं होती, तो आप कहते हो I am dead या फिर I am extremely tired. आपका हुक्म सर आँखों पर। Your wish is my command. Your wish is my command. अगला सेंटेंस है हमारा एन वक्त पर। सपोज करो आपने कुछ अच्छा सा खाने का बनाया है, उसी टाइम आपका फ्रेंड आ जाता है, तो आप क्या कहते हो, एन वक्त पर आ गए। अ, इसको इंग्लिश में बोलेंगे in the nick of time और at the eleventh hour. In the nick of time और एट the eleventh hour. कृपया इन चीज़ों को बांध दो। Please pack these articles. Please pack these articles. तो ये थे हमारे आज के सेंटेंसेस। कैसे लगे प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। Okay, bye.